Hi students, इस वीडियो लेक्चर में हमें study करेंगे copy constructor के उपर और हम समझेंगे copy constructor क्या होता है, कैसे काम करता है और इसका मतलब क्या है, यह सभी point इस वीडियो में हम discuss करेंगे और last में वीडियो के हम एक program बनाएंगे और उस program को computer machine पर भी चला करके देखेंगे और इस copy constructor के उपर मैं आपको memory mapping भी दिखाऊंगा कि copy constructor में object को memory mapping कैसे मिलती है object को कैसे memory allocate होता है हमारे system के द्वारा तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको सभी point किलियर करूंगा तो अगर आप वीडियो को नहीं like किया है तो like कर ले चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर ले और वीडियो के नीचे comment जरूर करें अगर आपके पास कोई doubt बच रहा है तो तो अब हम चलते हैं अपने point को समझने what is copy constructor in Java जावा के अंदर copy constructor क्या होता है the copy constructor is a special type of constructor which is used to copy the data from one object to any other object this type of concept copy constructor मेरे दोस्त copy constructor का simple example है और simple concept है एकदम आसान भासा में कि अगर किसी object के अंदर कोई data है तो उस data को किसी दूसरे object में copy करने का काम करता है हमारा copy constructor ठीक है copy constructor कैसे data को एक object से दूसरे object में copy करता है मैं आपको इसमें programming में proof करके दूँगा और memory mapping के साथ समझा करके भी दूँगा इस video के आगे ठीक है next point देखते हैं it take object of class as a argument parameter यह जो copy constructor होता है न आपका object लेता है यह जो copy का structure है यहां argument में object लेता है और जो मेरा parameter का structure था उसमें object में हम कोई primitive data type पास करते थे लेकिन यहां पे copy का structure के अंदर हम object पास करेंगे object का reference पास करते हैं copy का structure के अंदर यहां एक parameter का structure के जैसा ही होता है लेकिन यह argument में यानि parameter में object लेता है किसी class का ठीक है मैं इसमें लेकर के चलूँगा तो आपको समझ में आएगा syntax है जैसे आप यहां पर ध्यान देना है आपको syntax के class हमने बनाया class का यहां पर कोई नाम लिखा क्लास का यहां सब उड़ी स्टार्ट हुआ है यहां पर ब ठीक है और यहां से इसका body start होगा फिर यहां से body close होगा इसके अंदर executable statement होता है ठीक है और यह जो object है यह object का reference होता है यह एक variable होता है मैं इस program में discuss करूँगा आपको एक example दिखा करके ठीख है तो कुछ इसी टाइब का आपका होता है copy constructor का syntax इंटर्वियू में अगर आप बैठे हैं तो आपको सबसे पहले interviewer copy constructor से question जरूर उठाता है क्योंकि copy constructor का जो concept है logic है या कुछ आलग है तो इसलिए इसे question exams में interview में हर जगह पुछा जाता है तो आपको यह जो मैं आपको थीवरी समझाया हूँ इस थीवरी को अपने नोट बूप में नोट डाउन करना है सेंटेक्स को समझना है एक्जामपल मैं कराऊंगा उसको भी समझना है और आपको बढ़िया से लर्ण करके रखना है ताकि जब आपका एक्जाम्स में आए या इंटर्व्यू में या कोस्चन आए तो आप बता पाऊ ठीक है अब मैं आपको इसके उपर एक एक्जामपल करा देता हूँ तो एक्जामपल देखते हैं एक्जामपल है हमने एक क्लास बनाया क्लास का नाम रखा एक्जामपल ठीक और इस क्लास के अंदर हमने दो फिल्ड रखा इंट में ए और इंट में भी एक कंस्ट्रक्टर बनाया पैरामिटराइज कंस्ट्रक्टर इसके अंदर इंट में एक्स और इंट में वाई पैरामिटर हमने पास किया जो कि यह reference variable है उसके बाद हमने a is equal to x और b is equal to y किया मतलब कि x में जो value आएगी वो a में चली जाएगी y में जो value आएगी वो b में चली जाएगी और यह a और b instance variable है यहाँ पर declare है तो यह तो आपरा object का part हुआ ना तो यह value हमारा x की a में और y की b में हमने set कर दिया constructor को बंद करिया फिर एक नया हमने constructor create किया जो कि parameter constructor है यह constructor का class का नाम लिखा example और देखो यहाँ पर example हमने लिखा उसके बाद यहाँ पर obj1 को हमने pass कर दिया यह जो आपका है class का नाम है और यह जो obj हमने pass किया हुआ है reference variable है आगे आपको समझ में आएगा जब मैं object create करूँगा इस class का तो इस constructor के अंदर हमने क्या किया यह जो obj1 है ना इस object में जो data है a इसको copy करके निकाल करके हमने am variable के अंदर डाल दिया फिर obj1 में जो data है इसे b इसे निकाल करके हमने am variable में डाल दिया तो अब हमारा जो a की data है am में चला आएगा b की data है तो am में चला आएगा ठीक है system.out.println करके am को हमने यहाँ पर यह जो am है am को print करा लिया system.out.println करके am को print करा लिया ठीक है आगे देखते है अब यहाँ पर तो आपका class कर लोज हुआ है उसके बाद यहाँ पर class एक हमने man class बनाया इसके अंदर public static wide man लिखा existing argument इसको save करना है आपको man.java के नाप से ठीक है उसके बाद example class का हमने दो object बनाया obj1 और obj2 फर्स्ट object में देखो यहाँ पर constructor call हुआ तो हमने 10 और 20 पास कर दिया parameter ठीक है दूसरा object हमने बनाया obj2 new keyword की मदद से इसमें example में हमने obj को उठा करके यहाँ पर पास कर दिया ठीक तो यह हो गया हमारा copy constructor और यह हो गया हमारा argumented constructor system.out और print learn करके value compute successfully हमने message डाल दिया man method को बंद किया class को बंद किया output आएगा आपका यह value of m is equal to 10 value of n is equal to 20 यह कैसे आ रहा है मैं बता रहा हूँ जैसे ही आपने यहाँ पर 10 और 20 पास किया है यह 10 चला जाएगा x के अंदर 20 चला जाएगा y के अंदर और 10 फिर x is equal to a 10 चला जाएगा a के अंदर फिर transfer हो जाएगा फिर y के 20 है यह transfer हो जाएगा b के अंदर और देखो a और b यहाँ पर globally declare है यह instance variable है अब देखो अब मैं यहाँ पर a और b को print नहीं कराया हूँ aim और n को print कराया हूँ तो यह जो a और b है न यह obj1 के अंदर है ठीक यह a और b जो है a और b object 1 का variable है तो अब object 1 से हमने यह a की value को निकाला और फिर m मैं डाला b की value को निकाला फिर n मैं डाला तो अब a में जो value है अब m में चली आएगी b की value n में चली आएगी तो a m को हमने प्रिंट कराया फिर यहाँ पे n को प्रिंट कराया तो हमें output मिला यह aim is equal to 10 और n is equal to 20 तो यह value हमने डाला था किस में यह value 10 और 20 डाला था हमने variable a के अंदर a b के अंदर लेकिन हमने print करा लिया aim और n को copy करके value को ठीक है तो यही होता है copy constructor आपको मैं memory mapping दिखा देता हूँ तो आपको समझ में आएगा जैसे आपको अपने एक object बनाया तो ओबिजे 1 ठीक है तो ओबिजे 1 बनाया तो object 1 में a और b को memory allocate हुआ object को तो एक memory allocate हुआ और इस object के memory allocation के अंदर फिर हमें a और b को भी memory allocate होता है ठीक यूँकि instance जो variable होते हैं object का part होता है हमें बालू में तो object का पार्ट होता है तो इसका मतलब object के अंदर ही इनके memory allocate होंगे तो a का memory allocate हुआ इतना और b का memory allocate हुआ a में है 10 और b में है 20 फिर हमने दूसरा object बनायता ना यहाँ पर object 2 तो हम object 2 यहाँ पर बनाएंगे तो object 2 को memory allocate हुआ और object 2 का variable है m और n ठीक है तो अब हम क्या करेंगे इस a की value उठा करके m में डाल देंगे copy कर देंगे फिर b की value उठा करके n में copy कर देंगे तो अब जो यह object 1 में जो value था a और b का यह अब चला आया object 2 में ठीक अब उसके बाद हम system.out.println करके m को प्रिंट करेंगे तो 10 आएगा system.out.println करके n को प्रिंट करेंगे तो 20 आएगा तो देखो a में value था लेकिन अब m में चला आया b में value था तो n में चला आया तो इस type से हम data को copy करते हैं by using copy constructor तो आई होप आपको यह वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और इस वीडियो में देखो यह जो objects है ना obj1 और obj2 इनके memory adequate होता है और आपका obj1 object 1 में आपका variable a होगा variable b होगा और obj2 में आपका variable m होगा और variable n होगा और देखो यहां पर हमने example object बनाया new और इसमें example में object को यहां पर pass कर देते हैं इस object को कौन catch कर लेगा इस object को catch कर लेगा आपका यह थेक मतलब कि अब यह object चला आया यहां पर और इसमें से हमने data को A को निकाला, फिर M में डाला, फिर B को निकाला, फिर M में डाला, और फिर A मोर N को हमने डिस्प्ले करा लिया, और यह जो होते हैं, इंग्जाम्पल, यह आपका क्लास का नाम है, और यह है औपजिट का रिफ्रेंस, ठीक है, तो आईवोप आपको यह कॉंस्टेप्ट समझ में आ चुका होगा, अब मैं इसको कम्पूटर मसीन पर भी चला करके आपको दिखा देता हूँ, अब मैं आपको समझा देता हूँ, कम्पूटर मसीन पर, सबसे पहले हमारा क्लास का नाम है एकजाम, इस क्लास के अंदर हमने दो फिल्ड बनाया, A और B, इस फिल्ड के अंदर एक पारमिटराइज कंस्टेक्टर बनाया, और इसमें X और Y आर्गुमेंट पास किया, X की व वेलू हम B में डाल दे रहे हैं, ठीक है, with the help of parameter constructor, ठीक, उसके बाद हम एक कोपी कंस्टेक्टर हमने बनाया, कोपी कंस्टेक्टर का हमने यहाँ पर कलास का नाम लिखा, यहाँ पर object का reference पास किया, object में जो भी value है, variable का, जैसे object.a में एक की value निकाल करके हमने B में डाल दिय फिर यहाँ पर object.a1.b मतलब की B की value निकाल करके हमने N में डाल दिया, दूसरे variable में, उसके बाद system.out.println करके M और N की value प्रिट करा लिया, जो भी A और B से value आया है, M और N में उससे हमने display करा लिया, उसके बाद आपका यहाँ से copy कंस्टेक्टर close हुआ, उसके बाद आप का यहाँ से class close हुआ, class एक हवर बनाया हमने, जो कि man class होगा, इसके अंदर public में static wide man हमने लिख लिया, अब इस example class का दो, हमने exam class का दो object बनाया, obj1 और obj2, first object का जो constructor हुआ है, यहाँ पे parameter constructor, इसके अंदर हमने 10 और 20 पास किया, जो कि यह argumented constructor है, तो यह value लेगा, copy constructor के अंदर, यह जो object 1 है, इसे हमने उठा करके, इस constructor के अंदर पास कर दिया, object को, ठीक है, उसके बाद system.out.print1 करके, हमने एक message दे दिया, value copied successfully, जैसे हमने यहाँ पे argument में 10 और 20 पास किया, तो यह 10 को x कर लेगा, 20 को y कर लेगा, और x के value हमने a में डाल रखा है, तो मतलब कि obtain चलाएगा, a में और 20 चलाएगा, b में, ठीक, और a और b क्या है, globally declare है, मतलब कि instance variable है, तो यह किसके parts है, यह object 1 variable का parts है, तो यह object 1 के अंदर memory allocate होगा, इन दोनों का, फिर object 2 के अंदर हमने object 1 को उठा करके डाल दिया, यहाँ पे object, तो इस object को hold कर लेगा कौन, यह object का reference, यह catch कर लेगा, अब देखो, इस में object 1 में क्या है, a और b है, तो हमने object 1.8 की value निकाल करके, m variable के अंदर डाल दिया, obj1.b, मतलब की b की value निकाल करके, हमने n variable के अंदर डाल दिया, और m और n को हमने display करा लिया, ठीक है, बात समझ में आ रहा है, तो जब आप पीसे run करोगे, और compile करोगे, तो आपको output मिलेगा, 10 और 20, ठीक है, और यह जो मैं यहाँ पे int में m और int में n डिकिलियर किया हूँ, आप पीसे उठा करके, इस class के अंदर भी डिकिलियर कर सकते हो तो आपकी मर्जी है, और आप चाहो तो इस program को अपने logic के हिसाब से change भी कर सकते हो, लेकिन इस program को समझ लोगे, तब ही आप change कर पाओगे, otherwise आप से change नहीं हो पाता है, तो इस video के में अगर आपके पास कोई doubt बच रहा है, तो आप comment section में पूछ सकते हो, और मेरा number description में है, direct call भी कर सकते हो, और वीडियो से अगर आपको जनकारी मिली है, तो वीडियो को apply करे, share करे, और channel को जरूर subscribe करे, thank you